हलो फ्रेंड्स आज हम युक्रेन रसिया पैसस के बारें बात करेंगे इसके सीड्स आपको युससार के डिसलूशन के समय से देखने को मिलेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि 1991 में युससार डिसॉल्व हो गया था और उससे पहले जो युससार था वो काफी पावरफुल था और युनाटेट से डारेट कॉंपटीट कर रहा था और जो युक्रेन है उससे अल्मस्ट फिप्थ जो पोर्शन था एकनॉमी का वो युक्रेन से आता था तो युक्रेन के जाने के बाद कहीना कहीं जो रसिया है प्रेजेंट डेर उसकी एकनॉमिक पावर कम हुई और इससे इसका जो इंपैट था वो काफी काम हुई दूसरी बात अगर युक्रेन जो है वो नाटो को जोईन कर लेता है या नाटो में उसको क्या है मेंबर से पन जाती है तो डारेक्ट सेक्यूरिटी थ्रेट है रसिया के लिए क्योंकि जो नाटो का जो स्लोगन है वन फॉर आल ए किसी एक कंट्री पे अगर कोई अटैक करता है तो सारी जो अलाइट norm64 और सवासर थ्रेट करेंगे या उसके रटाइक करेंगे जो काफी बात्चेत होई मागर कहीं ना-कहीं जो तेटेस से फॉस स ऐसे से अलग हुए तो यूनियन में आ जाया है नहीं तो नटो को जोईन कर ले और एसाटरा एसाटरा और जैसा कि आपने वार से पहले देखा हो एक यह यह बोल ला था कि हम आपको प्रोटेट करेंगे यह करेंगे वह करेंगे और जैसा अक्सर युनाइटर स्टेट्स करता है लास टाइम पर वो इसनने कहें द्होका देता है सेमर यहां पर हुआ वह भी धोका दे रहाहे है साथ बट आब सृधिंअ कर रहा है क्योंकि ग्लोबिल उसको रहा क्राइब क्लॉबल ही उसको क्योंकि अक्ट्यूक्वा workshops करारा क्योंकि उसने युक्रेट्स उसको सपोर्ट करा और उस और connects युक्रेट ने कुछ आ रहा है कि कुछ कंट्री जो है युक्रेट को क्या है वेपन्स प्रोवाइट कर रहे हैं और डिरेक्ली उसको सपोर्ट कर रहे हैं जहां तक बात है रसिया की तो रसिया ने पहले ही से प्लान कर दख्था था कि उसको कितना इकनोमिक सैंक्संस और रसिया ने उससे टाइमी मांगी थी अपनी रिपोर्ट सब्मेट के लिए बट वो जब तक वो रिपोर्ट सब्मेट करा उससे पहले ही उसने उसके अगेंस्ट जो जैसा रसिया बोलता है एक military action करा है उसको war नहीं करता है इसे military exercise कर रहा है और जैसा कि UN Charter को गर हम देखें और ICG के रूल्स देखें तो इसके इसाब से कोई भी member country में जा सकता है और ICG क्या है का जो compulsory jurisdiction सभी member country से बढ़ता है तो अगर ऐसा कोई matter ICG में है तो कहीना कहीं उनको मानना पड़ेगा अगर नहीं मानते हैं तो security council उसके अगेंस्ट action ले सकता है तो उसके लिए security council में प्रस्ताव लाने की जुरत है as per the directions of you know ICJ but यहां पर interesting point यह निकल के आता है कि कौन action लेगा ICJ अगर कोई judgment pass भी कर देता है उसके अगेंस्ट में तो United Nations के उपर यह power मतलब क्या है duty है कि उसको execute करा है तो कहिना कहीं security council वह execute कराना पड़ेगा और security council में permanent members हैं और Russia उनमें से एक है और Russia के पास veto power है तो अगर veto power की history आप देखेंगे तो सबसे पहला जो veto power है वो USSR ने सबसे पहले exercise करा था और almost 293 times जो है वो veto को exercise करा गया है और almost 50% जो है वो USSR present day Russia ने कहा है इसको exercise करा है जैसा आप जानते हैं कि China Russia के साथ है तो एक बात तो एकदम clear है कि United Nations में इसके against क्या है कोई खास action नहीं लिए जा सकते हां ये globally जो भी United States के allies हैं वो आपस में उसके against action ले सकते हैं आपनोड supporting की जो Russia है वो सही कर रहा है बड़ आपको ये भी देखना पड़ेगा कि हम जो जो मीडिया है जो सारा के सारा मीडिया ब्लेम कर रहा है या इन्हों रसिया के लिए तो आपको ये भी धिहान रखना होगा कि किसने उसको उक्साया तो बार-बार अमेरिका उक्साता है और पीछे हट जाता है तो अगर आप देखेंगे तो अधर साइड में आपको USA देखेगा इन सारी साजिसों के पीछे क्या जुरूत है आपको प्रवोग करने की नाटो जॉइन करो अभी ऐसी कौन सी आफ़त थी कि नाटो को जॉइन करने की जुरू करा था बट उसको रसिया को भी नहीं पता था कि इतना आगे चला जाएगा तो इसकी वएसे जो बाकी कंट्रीज है इसको थार्ड वर्ड कंट्रीज काते हैं उनको ज्यादा प्रॉलम आईगी जैसे कुरूड ओयल महेंगा हो गया तो इसका सबसे आदा खामियाजा क्या है वह गरीब दिसों पर बढ़ता है क्योंकि जो डेलाव कंट्रीज हैं इनके पास हमेशा रिजर्व होता है जब भी ग्लोबली कोई क्रैसिस आता है इसके वैसे क्या है जो आइल प्रैसिस कम होती है तो अपना यह रिजर्व काफी कर लेती है तो अगर कहीं किसी टाइम आइ यह जो भी इवेंट है इसके बाद एक चीज़ तक हम क्लियर है कि न्यू वर्ल्ड और आने वाला है जैसा कि हम जानते हैं जब लीग ऑफ नेसंस फेल हो गया तो उसके बादा उनाइटे नेसंस आया और आज के टाइम में यह को रॉकेट साइंस नहीं है इसको पता लगान यहां जयाने में इसको देना है तो उसको आसानी से मिल जाएगा दूसरा कंतरी जिसको वास्तर वहां पर उसको नहीं मिलेगा यहां पे आपको बता दूं कि यूकरेन के इसो में यहादा मतलब वर्ड लेवल पे बाते चल रही है या यह जो वैसेंट मेडिया है बाते कर रहा है बट हमारे मैनमार में जो पास महीं है जहां पर डैमोक्रासी लबक प्याति चाली साल हो गए है डैमोक्रासी एकदम खतम हो रखी है आंकसान सूची जिसको नुबर प्राइस मिला आप उसको क्या है उसको जेल में डाल दिया और कोई सुन्ने वाला नहीं है ठीक है टोटल डिक्टेटर सिर्फ वहां पे चल रही है मगर युनाटे नेसंस को इस कि चिंदा नहीं है कई जगों पर ऐसी प्रॉलम में कई सीनों साओध यसेन कंट्री जहां पर डिक्टेटर सिर्फ चल रही है टोटल अंड्रेस्ट है डामोक्रेट्रिक वे में काया है गौर्णमेंट काम नहीं कर रहे है मगर उसके बारे में ग्लोबली बात नहीं होती है म तो सब्सक्राइब तो अब ही आगर चीजे को नहीं संभाला गया तो दिर इस प्रॉबलीटी कि इस्तिमाल किया जा सकता है यह जो भी जो इसू है जब यह सॉल होगा तो उसके बाद क्या है एक new order आएगा और यह देखना होगा इंटरस्टिंगली कि new world order में कौन लीड करता है यहाँ पर मैं तो चाहता हूँ कि जो new world order आएगा कोई developing country इसमें सामनी आए और वो क्या है लीड करे क्योंकि आपकी problems को develop country नहीं समझते तो किसी developing country को आना होगा और कहीं ना कहीं एक ऐसा system बनाना होगा जो ज़्यादा organic होगा जहां पर सबकेश्य होगा काली ऐसा ना हो कि एक टूल बन करें जाए तो अगर आप देखेंगे जो control के हम बात करते हैं जितनी पे एजनसीस हैं उन सभी एजनसीस पे कहीं ना कहीं develop country इसका control है तो जैसा वो चाते हैं वैसा ही वो अजनसीस काम करती है और यह जो structure है आप देखेंगे तो यह structure United States का है वो total failure कि जो permanent member है वो कोई भी permanent member है 5 में अगर वो कुछ गल्द करता है तो United Nations में कोई भी proposal उसके पहली बातों आएगा नहीं अगर आता है तो there is a veto power तो इस mechanism क मतलब क्या हुआ यह तो ठीक safety wall principles की तरह से हो गया कि law तो है मगर एक provision है जिसके वैसे हम बच जाएंगे और बाकी कोई और country है जो powerful नहीं है तो यह सारे के सारे provision उस पे क्या है अप applicable होगे उस पे आप attack भी गर दोगे और हमने पहले भी देखा है कि United Nations में deliberately resolutions है और आपने द चीजे अगर अगर डिया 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 करेंगे कि यह अटाउमिक पावर बनना चाहरा है इसको destroy करो ठीक है तो आपके पास भी atomic power है और कोई अतना कोई safety mechanism नहीं कि आप उसको use नहीं करोगे नोबडी नोज अगर आपके पास कोई problem आती है तो self defense में definitely आप भी atomic power यूज करेंगो so likewise other countries तो अगर आपके पास आपको क्या है defense का आप क्या है लेते हो security internal security का defense लेते हो तो कहीं नहीं कहीं यह problem सारे countries के साथ है तो इस logic के साथ आप से तो सभी के पास nuclear power होना चाहिए so that अगर को इस पर nuclear attack करता तो उनके पास भी nuclear attack का option होना चाहिए तो इस topic में चाहता हूं कि आपके क्या opinion है आप इसको discuss करेंगे और यह बहुत serious issue है और मैं नहीं चाहता कि हम लोग डेलोग countries का puppet बन जहे है हमें freedom है अपनी बात कहने का तो हम अपनी बात कहेंगे कुछ लोग हो सकता उसे agree ना करेंग क्योंकि western media ने इतना ज्यादा उनको you know social engineering के थुरू नियूर लेंगिस्ट्री प्रोग्रामिंग के थुरू उनका brainwash का रखा है तो उनको other side देखने को इन ही मतलती है तो बहुत कुछ अच्छा किया जा सकता है provided आपको open mind हो और यह जो world जो least developing countries में बार बार उनको कहता हूं कि अपनी power को आप समझो देख कहिना कहीं अफरीका की जुरूत है South Asian countries की जुरूत है तो powerful आप होना की वह है क्योंकि उनके economic जो growth है या economic interest में वह directly आप से जड़ो में है तो इस power का इस्तमाल करके कहिना कहीं उनको control कर सकती है तो आज के लिए इतना ही तो आपके opinion क्या है please आप अपने comments दीजिए so that हम आग आप आपड़ो आप आट